आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमें यहाँ प्रश्न में दिया गया प्रियंका ने नौ रुपए में दो पेंसिल और तीन रबड़ खरीदी। सईदा ने पाँच रुपए में एक पेंसिल और दो रबड़ खरीदी। तो एक पेंसिल और रबड़ की कीमत ज्ञात करनी है। तो देखिए, इस प्रकार प्रश्न को कैसे करेंगे कि यहाँ पे हम मान लेंगे कि माना यहाँ पे दो अज्ञात राशियाँ हैं। क्या क्या? पेंसिल और रबड़ दोनों की कीमत हमें नहीं पता, तो दोनों को हम एक्स और वाई चर से निरूपित कर लेंगे। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, माना कि एक पेंसिल की कीमत, पेंसिल की कीमत ये है एक्स रुपए, ठीक है, और रबड़ की कीमत हम मान लेते हैं, रबड़ की कीमत वाई, ठीक। अब प्रश्न में जाते हैं, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार देखिए प्रियंका ने कितने रुपए में दो पेंसिल और तीन रबड़ खरीदी, नौ रुपए में दो पेंसिल और तीन रबड़ खरीदी। अब बताइए, एक पेंसिल की कीमत एक्स रुपए है तो दो पेंसिल की कीमत क्या हो जाएगी, दो एक्स हो जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ उसने दो पेंसिल तो खरीदी और क्या खरीदा, तीन रबड़। तो एक रबड़ की कीमत जब वाई है तो तीन रबड़ की क्या हो जाएगा, तीन वाई। अब ये तीन रबड़ की कीमत हो गई तीन वाई और ये दो पेंसिल कीमत दो एक्स, दोनों को जोड़ने पर कितना रुपए बन रहा है, दोनों को जोड़ने पर नौ रुपए है ना। तो ये आ गया बराबर नौ, ठीक। अब आते हैं सईदा के केस में क्या हो रहा है, पाँच रुपए में एक पेंसिल ली और दो रबड़ खरीदी, ठीक है। तो एक पेंसिल कीमत हमें पता है एक्स है, तो एक पेंसिल ली और दो रबड़ मतलब दो वाई, ये इसका कुल खर्चा हो गया। और इसने कितने रुपए दिए दुकानदार को, पाँच रुपए दिए, तो बराबर पाँच। ये हमारे पास देखिए दो समीकरण बन चुके हैं। अब हम इन्हें हल कर सकते हैं। कैसे हल करें, तो मैं इसे विलोपन विधि से हल कर लेता हूँ। तो विलोपन विधि में क्या करते हैं कि किसी एक चर के गुणांकों को समान करते हैं और घटा देते हैं। तो यहाँ पे x है, यहाँ दो एक्स है, तो मैं क्या करता हूँ कि समीकरण एक में से घटा दूंगा समीकरण के दुगने को, है ना। समीकरण दो जो है इसमें हम दो का गुणा करेंगे, उसे समीकरण एक से घटा देंगे। कैसे, चलिए लिख लेते हैं। समीकरण एक क्या है, दो एक्स धन तीन वाई बराबर नौ, और समीकरण दो क्या है, एक्स धन दो वाई, एक्स धन दो वाई।
बराबर पाँच। लेकिन हम इसमें क्या गुणा करेंगे? दो का गुणा करेंगे, है ना? तो दोनों पक्षों में दो का गुणा होगा। तो पहला तो दो एक्स धन तीन वाई बराबर नौ, और इसमें दो का जब गुणा करेंगे तो हो जाएगा दो एक्स, दो तीन, दो दूनी चार वाई और बराबर पाँच दूनी दस। घटा देते हैं, चलिए। तो घटाएँगे दो एक्स दो एक्स कट गया, ये भी घटेगा तो तीन वाई में चार वाई घटाएँगे तो माइनस वाई हो जाएगा, है ना? चार में तीन घटाएँगे तो वाई और बड़े के सामने माइनस का चिन्ह है तो माइनस, और नौ में से दस को घटाएँगे तो ये माइनस एक, दोनों को माइनस माइनस कट गए, वाई बराबर आ गया एक, वाई बराबर एक आ गया। तो अब हम किसी भी एक समीकरण में मान रखेंगे, एक्स का मान आ जाएगा। चलिए समीकरण दो में ही रख लेते हैं। तो समीकरण दो से क्या है इसमें, एक्स धन दो वाई बराबर पाँच ऐसा दिया है, देखिए एक्स धन दो वाई बराबर पाँच। तो y का मान जब रखेंगे तो x धन दो गुणित y कितना एक, दो गुणित एक बराबर पाँच, तो x धन दो बराबर पाँच, x बराबर क्या हो जाएगा पाँच माइनस दो, तो x बराबर आ गया पाँच में दो घटाएंगे तीन, ये है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं x बराबर तीन आ गया और y बराबर एक आ गया। और x y क्या है, x हमने माना था पेंसिल की कीमत और y माना था रबड़ की कीमत, और यही हमें प्रश्न पूछा गया है। तो हम क्या लिखेंगे अब उत्तर में, अतः एक पेंसिल की कीमत, एक पेंसिल की कीमत बराबर x बराबर कितना है तीन, तो तीन रुपए की एक पेंसिल आएगी। और एक रबड़ की कीमत, रबड़ की कीमत ये हमने मानी थी क्या, y, तो ये कितना है, y बराबर एक है, तो एक रुपए। ये हमारे उत्तर हो गए। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।